विद्यार्थियों, ज्योग्राफी के इस वीडियो लेक्चर में आप सबका हार्दिक स्वागत है। मैं डॉक्टर Anil Mishra, शासकीय दिग्विजय महाविद्यालय राजनांदगांव में भूगोल विषय में सहायक प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। आज हम जिस टॉपिक की चर्चा करेंगे उसका नाम है नगरों की स्थिति, स्थल एवं परिस्थिति। इंग्लिश में उसको कहते हैं location, site and situation of towns. यह topic MA third semester geography के बारहवें प्रश्न पत्र के इकाई दो में सम्मिलित है। तो जब भी हम नगर के बारे में अध्ययन करते हैं तो शुरू में तीन प्रश्न हमारे दिमाग में आते हैं। वो प्रश्न कौन-कौन से हैं? पहला प्रश्न आता है, नगर भूतल पर कहाँ स्थित है? दूसरा प्रश्न होता है, कितनी भूमि पर नगर का विस्तार है? और तीसरा प्रश्न होता है, किन दशाओं के बीच नगर स्थित है? और इन तीनों प्रश्नों का जब उत्तर खोजते हैं तो क्या होता है? पहला जब है नगर भूतल पर कहाँ स्थित है, जब पूछ रहे हैं इसका मतलब हम नगर का स्थिति जानना चाह रहे हैं। कितनी भूमि पर नगर का विस्तार कह रहे हैं, इसका मतलब है हम नगर की कितने स्थान को घेरा हुआ है, कितने स्थल पर विस्तृत है नगर, ये जानना चाह रहे हैं। और तीसरा है किन दशाओं के बीच नगर स्थित है, इसका मतलब क्या है, नगर के चारों तरफ कौन सी परिस्थितियां हैं, इनको हम जानना चाहते हैं। तो क्रमशः हम इन शब्दों का अर्थ जानने का प्रयास करेंगे, स्थिति, स्थल और परिस्थिति के बारे में। तो पहला देखते हैं नगरों की स्थिति। तो नगर की स्थिति हम जब चर्चा करते हैं, इसका मतलब होता है हम नगर का प्रारंभिक परिचय जानना चाहते हैं या बताना चाहते हैं। और उसके लिए दो विधियां हैं। पहली विधि को कहते हैं निरपेक्ष स्थिति और दूसरा है सापेक्षिक स्थिति। निरपेक्ष स्थिति का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि नगर वास्तव में कहाँ पर स्थित है, इसका अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार को बताना। जैसे हम भारत के बारे में अध्ययन करते हैं तो भारत की जब स्थिति बताना होता है तो क्या कहते हैं हम लोग? भारत आठ अंश चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस अंश छः मिनट उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ अंश सात मिनट पूर्वी देशांतर से संतानवे अंश पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है, ये कहते हैं हम लोग। इसी प्रकार से किसी नगर के बारे में हमको बताना है, उसको भी हम अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार बताते हैं। जैसे उदाहरण के लिए इलाहाबाद, तो इलाहाबाद के बारे में हमको अध्ययन करना है, हम क्या बताएंगे उसके बारे में? इलाहाबाद जो है पच्चीस अंश पच्चीस मिनट उत्तरी अक्षांश और बयासी अंश पूर्वी देशांतर पर स्थित है। तो जब इस तरह की हम बात करते हैं, इसी को कहते हैं निरपेक्ष स्थिति। दूसरा होता है सापेक्षिक स्थिति। इसका मतलब क्या हुआ? किसी नगर के बारे में बताते स्थिति को तो कोई संदर्भ देते हैं, उस संदर्भ में नगर की स्थिति बताते हैं। उदाहरण के लिए हम इलाहाबाद पे लेते हैं।
इलाहाबाद के बारे में बताना चाहें, स्थिति के बारे में क्या कहेंगे? इलाहाबाद कहाँ पर स्थित है? गंगा और यमुना नदी के संगम पर स्थित है। एक संदर्भ हो गया। और दूसरा हम बताना चाहें और तो जैसे भारत की राजधानी दिल्ली है तो दिल्ली से पूर्व में 625 किलोमीटर की दूरी पर इलाहाबाद जो है वह स्थित है। तो ये क्या हो गया? सापेक्षिक स्थिति। तो ये हो गया नगरों की स्थिति के बारे में। दूसरी बात होती है नगरों का स्थल, site ऑफ towns. तो इसका मतलब क्या हुआ? जितनी भूमि पर नगर का भौतिक विस्तार होता है उसे क्या कहते हैं? नगरों का स्थल कहते हैं। अर्थात जितने भाग को नगर घेरे रहता है, जितने भाग में उसका विस्तार होता है नगर का, उसी को क्या कहते हैं? नगरों का स्थल या site ऑफ towns कहते हैं। जब नगर की स्थापना करनी होती है उस समय बहुत सारे कारकों को देखना पड़ता है, जैसे वह जो भूभाग है जहाँ नगर को स्थापित करना है उसका उच्चावच कैसा है, समतल है कि नहीं है, और वहाँ का जल की आपूर्ति किस प्रकार की है, जल आपूर्ति होगा कि नहीं होगा वहाँ पर, उसका संरचना कैसा है, जलवायु किस प्रकार का है, इन सब बातों को ध्यान में रख करके किस नगर को स्थापित करने का निर्णय लिया जाता है। ये सब किस में आएंगे? नगरों के स्थल में आता है। तीसरा आता है नगरों की परिस्थिति, situation ऑफ towns. ध्यान रखेंगे, बहुत बार स्थिति शब्द के इस्तेमाल यहाँ पर भी करते हैं। अंग्रेजी में दोनों के लिए शब्द अलग है। यहाँ पर है location है, यहाँ पर situation है। तो इसको ध्यान रखेंगे कि situation का मतलब क्या होता है, location मतलब क्या होता है। Location समझ चुके हैं, अब यहाँ देख रहे हैं situation. तो नगरों की परिस्थिति या इसको स्थिति भी कहते हैं कई जगह। इसका मतलब क्या हुआ? इसके अंतर्गत वे समस्त प्राकृतिक तथा मानवीय दशाएं सम्मिलित होती हैं जो नगर के चारों ओर विस्तृत क्षेत्र में विद्यमान होती हैं। इसका मतलब क्या हुआ? जो नगर स्थापित है उस नगर के चारों तरफ कैसा वातावरण है, कौन सी दशाएं हैं, कौन सी परिस्थिति हैं, और यही दशाएं नगर के विकास को प्रभावित करती हैं। देखिए, एक गांव है, एक नगर है, दोनों के लिए स्थल में तो वही विशेषताएं चाहिए, लेकिन किसी गांव को नगर बनने में ये परिस्थिति ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। अगर परिस्थिति अनुकूल है तो वो नगर गांव बन जाता है, अनुकूल नहीं है तो वह गांव नगर नहीं बन पाता है। इसलिए किसी स्थान को, किसी गांव को नगर बनने में परिस्थिति की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। अर्थात वह गांव अगर केंद्रीय स्थिति में है, चारों तरफ से आवागमन अधिक होता है, तो वह नगर बनने की उसमें संभावना है। लेकिन अगर वह गांव एक छोर में पड़ता है कहीं पर, जहां पर आवागमन संभावना कम है, तो उसके नगर बनने की संभावना कम होती है। तो ये बात हो गई नगरों की स्थिति, नगरों का स्थल, नगरों की परिस्थिति के बारे में। अब हम बात करेंगे नगरों के स्थल एवं परिस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। तो दो कारक महत्वपूर्ण है इसमें, पहला है प्राकृतिक कारक और दूसरा है मानवीय या सांस्कृतिक कारक।
तो देखते हैं प्राकृतिक कारक। प्राकृतिक कारक कौन कौन से कारक हैं जिसके कारण से नगरों की स्थापना में सहायता मिलती है? तो समतल, ऊँची तथा सुप्रवाहित धरातल। नगर की स्थापना कहाँ होगी? जहाँ पर समतल भूभाग पाया जाएगा। और कैसा होगा? वो भाग आसपास से ऊँचा होना चाहिए। साथ ही सुप्रवाहित धरातल अर्थात वहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम ठीक होना चाहिए, पानी का बहाव ठीक होना चाहिए। अगर पानी का बहाव ठीक नहीं होगा तो दलदली भाग हो जाएगा और दलदली भाग में नगर की स्थापना संभव नहीं है। दूसरा है नदियों की ऊँची तटीय भूमि। हम जानते हैं प्राचीन काल से जिन सभ्यताओं का विकास हुआ, जैसे सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ पर हुआ उसका? सिंधु नदी के किनारे पर। मेसोपोटामिया की सभ्यता, इसका विकास कहाँ हुआ? दजला और फरात नदी के किनारे पर। तो प्राचीन काल से नदी के किनारे पर नगरों की स्थापना हो रही है। लेकिन क्यों होती है अब उसमें? एक तो ऊँची भाग वहाँ पर, तटीय भाग जो है जहाँ पर ऊँचा है वहाँ पर होगा नगर की स्थापना, और साथ ही क्या-क्या वहाँ पर सुविधा मिलती है? जल की आपूर्ति होती है, मनुष्य को रोज़ जल की ज़रूरत है पीने के लिए, दैनिक उपयोग के लिए, सिंचाई के लिए और यातायात के लिए भी काम आता था प्राचीन काल में। इसी तरह से आधुनिक काल में भी आप देखेंगे तो बहुत सारे जो नगर है वो नदी के किनारे पर ही स्थित पाए जाते हैं, इन्हीं विशेषताओं के कारण से। तीसरा जो है प्राकृतिक कारक है उसमें है मैदान और पर्वत के संगम स्थल। जहाँ पर मैदान की सीमा समाप्त होती है, पर्वत प्रारंभ होते हैं, वहाँ पर भी नगर की स्थापना होती है। क्यों होती है? जो पर्वतीय क्षेत्र के लोग हैं उनको जो आवश्यकताएँ हैं उन आवश्यकताओं की पूर्ति कौन करता है? वो नगर करता है। वहाँ बड़ा मार्केट बन जाता है और वहाँ से जो पर्वतीय क्षेत्र के लोग अपना सामान लेकर जाते हैं। इसी प्रकार से वहाँ पर क्या होता है, आवागमन के साधन में परिवर्तन हो जाता है। अगर मान लीजिए ट्रेन रेल मार्ग है तो रेल मार्ग वहाँ समाप्त हो जाता है और वहाँ से या तो बस मार्ग मिलेगा या खच्चर की सुविधा के द्वारा पहाड़ क्षेत्र में लोग जाते हैं। तो इसलिए आवागमन में परिवर्तन हो जाता है। इस कारण से ये जहाँ पर संगम होता है मैदान और पर्वत का, उन भागों पर भी नगरों की स्थापना हो जाती है। जैसे हम भारत में देखेंगे तो हरिद्वार, देहरादून, इसी प्रकार के नगर हैं। फिर आता है अंतिम है अनुकूल जलवायु। तो अगर जलवायु अनुकूल नहीं होगी वहाँ पर भी नगरों की स्थापना मुश्किल है। कारण यह है कि अगर जलवायु प्रति मरुस्थलीय क्षेत्र है तो वहाँ पर सुविधाएँ नहीं हैं तो लोग रह नहीं पाएँगे वहाँ पे, तो इसलिए यह बहुत ठंडा क्षेत्र है वहाँ पर मुश्किल है। इसलिए शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में या उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में नगर अधिक पाए जाते हैं। तो ये हो गया आपका प्राकृतिक कारक। मानवीय कारक को हम आर्थिक कारक, राजनीतिक और प्रशासनिक कारक और सामाजिक सांस्कृतिक कारक के रूप में अध्ययन करते हैं। तो देखते हैं इसमें आर्थिक कारक। आर्थिक कारक के जब हम अध्ययन करते हैं नगरों की स्थापना में तो दो कारक महत्वपूर्ण है इसमें, एक है केंद्रीयता और दूसरा है आर्थिक संसाधनों की उपलब्धि या उपलब्धता। केंद्रीयता क्या आशा है? केंद्रीयता का मतलब है कि जो नगर है वहाँ पर आवागमन किस प्रकार का है, क्या चारों तरफ से वहाँ पर आवागमन के साधन है कि नहीं है।
एक तरफ से सड़क मार्ग है, कहीं से रेल मार्ग है, कहीं वायु मार्ग है, सब तरह से आवागमन साधन अगर है, इस तरह का है, तो वहाँ पर नगर का विकास होगा। लेकिन अगर वह छोर में पड़ता है कहीं पर, वहाँ नगर विकास संभावना कम होगी। उदाहरण के लिए हम देखते हैं दिल्ली। दिल्ली में हमारे देश में सभी तरफ से आवागमन के साधन हैं, लेकिन इसकी तुलना में अगर हम नॉर्थ ईस्ट में चले जाएँ, मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, या उधर आइजोल चले जाएँ, हैं, या ईटानगर चले जाएँ, तो वो जो नगर है उनका विकास अधिक नहीं हो पा रहा है, क्योंकि वो एक छोर में पड़ते हैं, वहाँ केंद्रितता की कमी है किसी तुलना में, दिल्ली की तुलना में। तो ये केंद्रितता है, ये होना आवश्यक है किसी भी नगर के लिए, तभी नगर का विकास संभव है। दूसरा है आर्थिक संसाधनों की उपलब्धता। अब सवाल होता है कि नगर की स्थापना क्यों होती है? उसका मुख्य कारण है नगर जो है अपने आसपास के क्षेत्र की सेवा करता है, आधारभूत कार्य करता है। क्या सेवा करता है कि आसपास के जो ग्रामीण क्षेत्र हैं या छोटे कस्बा है या छोटे नगर हैं, उनको बड़ा नगर किस प्रकार सेवा करता है? बड़े नगर में बड़े-बड़े मार्केट होते हैं, कपड़े का मार्केट हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट हो गया, तो वहाँ लोग खरीदी करने आते हैं आसपास के लोग। इसी प्रकार से जो शैक्षणिक केंद्र हैं, शिक्षा के संस्थान हैं, तो आसपास के जो लोग हैं वो लोग क्या होता है, जो बच्चे हैं वो पढ़ने के लिए कहाँ आते हैं? नगर में आते हैं। इसी प्रकार से आसपास के लोगों को स्वास्थ्य या चिकित्सा की सुविधा चाहिए, वो कहाँ मिलेगा? नगर में मिलेगा। ये सब सुविधाएँ कौन प्रदान करता है? नगर करता है। इसके तो इसलिए नगर का तभी विकास होता है। आस, अगर आसपास क्षेत्र समृद्ध है तो नगर का भी विकास तेजी से होता है, अगर आसपास का क्षेत्र समृद्ध नहीं है तो नगर का विकास नहीं हो पाता है। तो ये आर्थिक संसाधन में एक महत्वपूर्ण चीज़ है। एक और उदाहरण देखते हैं हम लोग। मान लीजिए छत्तीसगढ़ में एक नगर है भिलाई। अब भिलाई नगर की स्थापना क्यों हुई, क्यों विकास हुआ? तो एक आर्थिक कारण महत्वपूर्ण है। क्या कारण है? यहाँ पर भिलाई स्टील प्लांट की स्थापना की गई। अब भिलाई स्टील प्लांट की स्थापना की गई तो यहाँ पर उसमें काम करने के लिए अधिकारियों कर्मचारियों की नियुक्ति की गई। अब उन अधिकारियों कर्मचारियों के लिए क्या किया गया? उनके लिए आवास बनाए गए जिसमें उनके परिवार रह सकें। अब उनमें उनके बच्चे हैं तो बच्चों के लिए स्कूल चाहिए, स्कूल बनाया गया। परिवार के लोगों के लिए चिकित्सा सुविधा चाहिए, हॉस्पिटल बनाया गया। उनको राशन और अन्य सामान चाहिए, उसके लिए मार्केट खोला गया। इस प्रकार से भिलाई नगर स्थापित हो गया और विस्तृत हो गया। तो इस प्रकार से आर्थिक संसाधन की जब उपलब्धि होती है तभी नगर का विकास हो सकता है। तीसरा कारक है राजनीतिक और प्रशासनिक कारक। तो हम प्राचीन काल से देखते हैं कि जहाँ पर जो राजनीतिक निर्णय लिया जाता है, जैसे राजधानी बना दिया गया किसी किसी नगर को अगर, तो राजधानी बनाने से उस नगर का अधिक विकास होता है। जैसे हम दिल्ली देखते हैं, दिल्ली जो है राजधानी होने के कारण से आज बहुत अधिक विकास कर गया है। इसी प्रकार से जिस भी देश को हम देखें, जैसे अमेरिका में वाशिंगटन डीसी है, जापान में टोक्यो है, लंदन लंदन है आपका ग्रेट ब्रिटेन में। ये सब नगर का अधिक विकास क्यों हुआ है? राजधानी होने के कारण से। हम भारत में अगर देखेंगे तो जो राज्य हैं, उन राज्यों की राजधानी भी अगर नए नए बनाए गए तो उससे भी नगरों का विकास हुआ। उदाहरण के लिए उड़ीसा का भुवनेश्वर, गुजरात में गांधीनगर, असम में दिसपुर या छत्तीसगढ़ में नया रायपुर। ये नगर इसलिए विकास कर गए क्योंकि इनको राजधानी बनाया गया। तो इस प्रकार से राजनीतिक प्रशासनिक कारकों से भी नगरों का, नगरों की उत्पत्ति भी होती है, उसका विकास होता है। फिर आता है सामाजिक सांस्कृतिक कारक। तो किसी स्थान पर कोई मान लीजिए ऐसा स्थान जहाँ पर हर वर्ष मेला का आयोजन होता है तो मेला का जब आयोजन होगा तो क्या होगा, वहाँ पर लोग आएँगे मेला में, सामान खरीदी करेंगे तो आने जाने के लिए परिवहन का साधन चाहिए उनको, एक तो ये चाहिए। फिर आएँगे उनको भोजन चाहिए तो उनके लिए या ठहरने के लिए जगह चाहिए तो होटल खुल जाता है, भोजनालय खुल जाता है और इस प्रकार से वो नगर की स्थापना हो जाती है। इलाहाबाद की हम बात करें, इलाहाबाद में प्रतिवर्ष माघ के महीने में, जनवरी फरवरी माह में क्या होता है, मेले का आयोजन होता है। संगम स्थल हम जानते हैं, तो मेले का आयोजन होता है और इस मेले के आयोजन के कारण से क्या होता है, प्रतिवर्ष वहाँ पे लोग, लोगों की खूब भीड़ होती है और जो लोग खूब भीड़ होती है तो उन लोगों की सुविधा के लिए इनकी स्थापना की जाती है, ये जो नगर है वो विकसित हो जाता है। अब आता है इसके बाद, अब हम बात करेंगे स्थल एवं परिस्थिति के आधार पर नगरों का वर्गीकरण। देखिए, नगरों का क्लासिफिकेशन के अलग-अलग आधार हो सकते हैं। जैसे आप नगरीय भूगोल में पढ़ते हैं क्या, नगरों का कार्यात्मक वर्गीकरण, लेकिन हम यहाँ बात करेंगे स्थल एवं परिस्थिति के आधार पर नगरों का वर्गीकरण, अर्थात site और situation के आधार पर नगरों का क्लासिफिकेशन, इसकी हम बात करेंगे यहाँ पे। तो ग्रिफिथ टेलर है, एलन चर्चिल संपुल है, इन लोगों ने अपने अध्ययन में नगरों को स्थल और परिस्थिति के आधार पर क्लासिफिकेशन करने का प्रयास किया है। यहाँ पर एक हम सामान्य वर्गीकरण का अध्ययन करेंगे और उसमें देखते हैं, पहला है नदी तटीय नगर, अर्थात नदी के किनारे स्थापित होने वाले नगर, और उसमें भी कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे कि संगम नगर है, प्रपात नगर है, विसर्प नगर है, इस तरह कई प्रकार के नगर हो सकते हैं। अब संगम नगर की बात करते हैं, हम पहले बात कर रहे थे इलाहाबाद के बारे में, अभी बहुत चर्चित नगर है ये चीन का वुहान, जहाँ पर तीन नदियों का संगम होता है, ये सब संगम नगर का उदाहरण है। प्रपात नगर, जैसा कि आप जानते हैं, जो संयुक्त राज्य अमेरिका है उसमें अपलेशियन पर्वत है, वहाँ से बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं, अटलांटिक महासागर में जाकर गिरती हैं। तो वो जब वो नदियाँ जब पर्वत से उतर करके मैदान में गिरती हैं तो प्रपात का निर्माण करती है, वाटरफॉल का निर्माण करती हैं और बहुत सारी नदियाँ गिरती हैं। तो ऐसे जहाँ पर वाटरफॉल गिरता है वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर जल विद्युत केंद्रों की स्थापना की गई है, जल विद्युत पैदा की जाती है और इसलिए संयुक्त राज्य अमेरिका में ऐसे स्थानों पर भी नगर विकसित हो गए हैं, जैसे कि मोंटगोमरी है, मेकन है, कोलंबिया है, ये इसी तरह के नगर हैं। एक और तरह का नगर होता है जिसको कहते हैं एस्चुअरी नगर। नदियाँ जहाँ सागर में मिलती हैं तो उसके पहले एस्चुरी बनाती हैं। और जैसे हम भारत की बात करेंगे तो भारत में जो ताप्ती नदी है, तो ताप्ती नदी जो है वो एस्चुरी बनाती है जहाँ पर वहाँ पर जो नगर बस गया एक, जिसको हम सूरत कहते हैं, है ना। इसी प्रकार से नर्मदा नदी जहाँ पर एस्चुरी बनाती है वहाँ पर भड़ोच नगर की स्थापना हो गई है। तो इस प्रकार से ये एस्चुरी नगर का उदाहरण है। अब आता है मैदानी नगर, सॉरी दूसरा है समुद्र तटीय नगर। तो सिंपल सी बात है कि महासागर के किनारे पर जो नगर स्थित हैं उनको कहते हैं समुद्र तटीय नगर। उदाहरण के लिए भारत में मुंबई है, चेन्नई है, कोलकाता है, अमेरिका में न्यूयॉर्क है, ये सब इसी प्रकार के नगर हैं। फिर आता है मैदानी नगर। तो जो नगर किसी देश प्रदेश में मैदान में स्थित हैं उनको कहते हैं मैदानी नगर, जिसमें दिल्ली है, लखनऊ है, कानपुर है, ये सब इसी प्रकार के नगर हैं। इसको और भी क्लासिफिकेशन करते हैं, ऊपरी मैदान नगर, मध्य मैदान नगर, निचले मैदान नगर, ऐसा भी कहते हैं। फिर आता है पठारी नगर। हम जानते हैं मैदान की तुलना में पठार जो है ऊंचा भूभाग है, यद्यपि ऊपर का भाग समतल होता है लेकिन मैदान जैसा समतल नहीं पाया जाता है। तो यह जैसे भारत हम देखेंगे तो भारत कैसा है, दक्षिण भाग कैसा है भारत का, तमिलनाडु से लेकर के इधर छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश वाला कौन सा कैसा हिस्सा है, प्रायद्वीपीय पठार में आता है। तो प्रायद्वीपीय पठार में भी नगर हैं, जैसे भोपाल है, रांची है, हैदराबाद है, ये सब कैसे नगर हैं, पठारी नगर हैं। और क्या होता है, अगर मैदान से हम पठार की ओर जाते हैं तो ऊंचा भाग पड़ता है, तो वहाँ पर भी कभी कभी नगर की स्थापना हो जाती है। अब ऐसे नगरों को कहते हैं सोपानी नगर या सीढ़ीदार नगर। कहीं कहीं पर गुंबद के आकार का भाग ऊपर उठा होता है, वहाँ नगर की स्थापना हो जाती है, उसको गुंबदाकार नगर भी कहते हैं, गुंबद नगर कहते हैं। फिर आता है पर्वतीय घाटी नगर या पर्वतीय नगर में बहुत सारे अलग अलग प्रकार आते हैं। तो पर्वतीय घाटी नगर अर्थात पर्वत के बीच में जो घाटी पाई जाती है, जहाँ समतल भाग पाया जाता है, वहाँ पर नगरों की स्थापना हो जाती है। और इसमें उदाहरण हमारा भारत में जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर है, इसी प्रकार का नगर है। इसी प्रकार से पर्वतपदी नगर भी होते हैं या गिरिपद नगर कहते हैं जिसको। वो कैसा होता है, पर्वत के नीचे भाग में जो मैदानी भाग है वहाँ पर नगरों की स्थापना होती है, उसको पर्वतपदी या गिरिपद नगर कहते हैं। उदाहरण के लिए हरिद्वार इसी प्रकार का नगर है। फिर आता है दर्रा नगर। दर्रा नगर क्या होता है, पहाड़ी भाग को जो होता है उसको पार करने के लिए कुछ मार्ग होते हैं और उन्हीं मार्गों पर जब कोई नगर बस जाता है उसको हो क्या कहते हैं, दर्रा नगर कहते हैं। तो इंग्लैंड में इस प्रकार का नगर पाया जाता है, गिल्डफोर्ड और ल्यूस नगर ऐसे ही नगर हैं।
फिर आता है मरुस्थलीय नगर। मरुस्थलीय नगर हम जानते हैं मरुस्थल में नगरों की स्थापना बहुत कठिन काम है, लेकिन जहाँ कहीं पर भी मरुद्यान मिलते हैं, अर्थात मरुद्यान मतलब क्या हुआ, जो धरातल के नीचे में जहाँ पर नमी पाई जाती है, भूमिगत जल पाया जाता है, वहाँ पर बहुत तरह तरह के पेड़ पौधे उगाते हैं। तो ऐसे स्थान पर कुछ बस्तियाँ बस जाती हैं। और मान लीजिए वो नगर जो, वो जो स्थान है, वो बस्ती जो है कारवां के मार्ग में आता है, मरुस्थल से कई रास्ते बनते हैं, वो आकर मिलते हैं उस जगह पर, तो ऐसे स्थान पर भी नगर की स्थापना हो जाती है। अफ्रीका में सहारा मरुस्थल है जो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, तो सहारा मरुस्थल के जो पश्चिम भाग है वहाँ पर एक नगर है जिसको कहते हैं टिम्बकटू, वो इसी प्रकार का नगर है जिसको मरुस्थलीय नगर का उदाहरण कह सकते हैं। भारत में अगर देखेंगे तो भरतपुर भी इसी प्रकार का नगर है। फिर आता है खनिज नगर। तो जिन भागों में, जिन क्षेत्रों में किसी प्रकार के खनिज पाई जाती है, तो ऐसे स्थानों पर भी नगर की स्थापना हो जाती है। अगर हम भारत में देखेंगे तो रानीगंज पश्चिम बंगाल में है, कोयला निकाला जाता है। दली राजहरा छत्तीसगढ़ में है, लौह अयस्क निकाला जाता है। डिगबोई असम में है, खनिज तेल निकाला जाता है। तो ये सब इसीलिए नगर के रूप में विकसित हो गए क्योंकि यहाँ पर अलग अलग प्रकार की खनिज पाई जाती है। इसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया में कालगुर्ली और कोलगार्डी जो नगर हैं, यद्यपि जलवायु अनुकूल नहीं वहाँ पर, लेकिन सोना पाया जाता है और इसलिए सोने के खनन के कारण से ये नगर विकसित हो गए हैं। दक्षिण अफ्रीका, उसमें जोहान्सबर्ग जो नगर है, ये जोहान्सबर्ग इसलिए विकास कर गया कि यहाँ पर हीरा और सोना का खनन किया जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं ये सब खनिज नगर के उदाहरण हैं। फिर आता है यातायात विच्छेद बिंदु नगर। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए ट्रेन मार्ग है, रेल मार्ग है, और रेल मार्ग सीमा समाप्त हो गई, आगे बस मार्ग है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक साधन बदल रहा है, आवागमन के एक साधन जहाँ पर समाप्त हो रहा है सीमा और नया आवागमन साधन प्रारंभ हो रहा है, तो ऐसे स्थान पर लोगों को चढ़ना है, उतरना है, सामान को उतारना है, चढ़ाना है या भंडारण करना है, रोकना है सामान को, तो ऐसे स्थान पर भी क्या होता है, नगरों की स्थापना हो जाती है। जैसे कि भारत में देहरादून उत्तराखंड की राजधानी है, पठानकोट, इन नगरों में क्या होता है, यहाँ तक ट्रेन का मार्ग है, इसके आगे ट्रेन मार्ग नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, नगरों की स्थापना हो गई है। फिर देखेंगे शैक्षणिक नगर। तो हम देखते हैं भारत प्राचीन काल में भारत में भी शैक्षणिक नगर थे, जैसे कि नालंदा या तक्षशिला, तो ये प्रसिद्ध थे, लोग पढ़ने के लिए विदेश से आते थे, देश से भी तरह बहुत सारे विद्यार्थी आते थे, तो ये नगर के रूप में विकसित हो गए थे। वर्तमान में भी हम देखते हैं कि कई ऐसे नगर हैं जो इसी कारण से प्रसिद्ध हैं, शिक्षा के केंद्र हैं, इसलिए वहाँ पर भी जो नगर है वो विकास कर गया है। उदाहरण के लिए यूनाइटेड किंगडम में कैम्ब्रिज, और हार्वर्ड नगर है, यहाँ पर हार्वर्ड विश्वविद्यालय है, है ना। तो ये इन इन नगरों का विकास मुख्यतः वहाँ पर शैक्षणिक संस्थान के कारण से हुआ है। इसी प्रकार से हम भारत में देखेंगे तो पिलानी है, रुड़की है, कोटा है। तो हम जानते हैं कि जो कोटा है वहाँ पर आज के समय में या जो भी बच्चे जिनको इंजीनियरिंग करना रहता है, मेडिकल की पढ़ाई करनी रहती है, वो सब कोचिंग के लिए कोटा जाते हैं। तो वह जो कोटा में जो लोग रहते हैं उनका जो आय का मुख्य साधन है, वो जो छात्र छात्राएँ पढ़ने जाते हैं यहाँ से, उन्हीं से ही उनकी उनका उनका मकान किराए में, में बिकता है, किराए में रहता है, या जो कोचिंग करते हैं, है ना। तो जो भी इनकम है बच्चों के द्वारा उनका वहाँ के लोगों को होता है। इस प्रकार से इन नगरों की स्थापना शैक्षणिक नगरों में हो गई है। अंतिम है धार्मिक नगर। तो धार्मिक नगर हम देखते हैं कि धार्मिक कारणों से लोगों का आना जाना किसी खास स्थान पर होता है और इसलिए वो वो जो स्थान है वो नगर रूप में विकसित हो जाता है। जैसे कि उदाहरण के लिए ये जो यरूशलेम की हम बात करेंगे तो यहाँ पर ईसा मसीह का जन्म हुआ था। ये नगर कहाँ पर है? इजराइल में है। तो दुनिया भर के जो ईसाई हैं यरूशलेम जाते हैं, यरूशलेम की यात्रा करते हैं क्योंकि ईसा मसीह का जन्म स्थान है। इसी प्रकार से जो दुनिया भर के जो मुसलमान हैं वो मक्का की यात्रा करते हैं, मक्का हज करने के लिए जाते हैं। इसलिए ये जो यरूशलेम है, मक्का जो है धार्मिक नगर के रूप में विकसित हो गए हैं। हम भारत की बात करें तो भारत में जो अयोध्या मान लो तो भगवान राम की जन्मभूमि है, मथुरा भगवान कृष्ण की जन्मभूमि है, तो हिंदू लोग यहाँ पर की यात्रा करते हैं और इसलिए ये सब नगर के रूप में विकसित हो गए हैं। तो धार्मिक कारणों से भी नगरों की इस प्रकार से स्थापना हो जाती है, उनका विकास हो जाता है। तो ये एक चैप्टर हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है, नगरों की स्थिति, स्थल एवं परिस्थिति। ध्यान रखेंगे इंग्लिश में उसे क्या कहते हैं, location, site and situation of towns. तो अब हम फिर एक नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब।